तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती से संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट निकल करके आ रही है। डीपीआई का नया आदेश यहां पर जारी हुआ है, तो कब तक हो पाएगी मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक की ज्वाइनिंग, कब तक आ पाएगी मेरिट लिस्ट और कब होगा स्कूलों का आवंटन, लगातार यही सवाल जितने भी अतिथि शिक्षक के आवेदक हैं मध्य प्रदेश के, उनके दिमाग में गूंज रहा है। ठीक है, तो चलिए पूरी चर्चा इस पर करने वाले हैं और यह आदेश किससे संबंधित है जो कि अभी हाल ही में लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश के द्वारा कल जारी किया गया है। सारी जानकारी आपको हम बताने वाले हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मध्य प्रदेश में होने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं की जानकारी आप तक पहुंच सके। और वर्ग तीन की जो फ्री क्लासेज हमने शुरू कर दी हैं, कल हमने पहली क्लास डाल दी थी, आप लोग जा कर के जरूर देखिएगा, अच्छा रिस्पॉन्स वहाँ पर मिल रहा है। ट्रिक के थ्रू हमने बताया कि किस तरह से आप मैथ के सवाल देखते ही उड़ा सकते हैं, कैसे आप हिंदी को सॉल्व कर सकते हैं, सारे क्वेश्चंस को हमने वहाँ पर सॉल्व कराया। तो कल वाली क्लास जा करके जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम GFMS portal पर अभी जाएं तो कोई भी अपडेट यहां पर देखने को आपको नहीं मिलेगी। जितने भी गेस्ट फैकल्टी का गेस्ट फैकल्टी का मतलब ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं वो लगातार यहाँ पर विजिट कर रहे हैं G F G F M S portal पर, लेकिन कोई नई अपडेट यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। और अभी भी वो प्रोसेस चल रही है कि चॉइस फिलिंग अभी भी कर सकते हैं, अभी भी अपनी आईडी को लॉक कर सकते हैं, यानी आईडी लॉक करने की प्रक्रिया अभी भी चल रही है। अब ये प्रक्रिया अभी तक क्यों चल रही है वो सारी जानकारी उसकी एक मुख्य वजह है, वो मुख्य वजह हम आपके सामने अभी बताने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपको बता दें, अगर आप MPTET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए चक्षु प्रकाशन के द्वारा एक बेहतरीन किताब निकाली गई है, MPTET Madhya Pradesh प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 वर्ग 3 पूरी संपूर्ण स्टडी गाइड है। ठीक है, जिसमें आपको देखने को मिलेंगे 3000 प्लस बहुविकल्पी प्रश्न और 4 सॉल्व पेपर भी आपको देखने को मिलेंगे और हर टॉपिक को यहाँ पर कवर किया गया है। इसके अलावा मान लीजिए आपका कोई एक सब्जेक्ट गड़बड़ है, बाकी सब सही है, तो आप इनकी सब्जेक्ट वाली किताब भी मंगा सकते हैं। इंग्लिश की अलग से मंगा सकते हैं, गणित की अलग से मंगा सकते हैं, हिंदी, संस्कृत, पर्यावरण अध्ययन और बाल विकास, ये किताबें भी अलग अलग किताबें भी मंगा सकते हैं और कॉम्बो पैक भी आप मंगा सकते हैं। ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक देखने को मिल जाएगी, ये, ये आप Amazon और FLIPKART किसी से भी मंगा सकते हैं। आपको लिंक में जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। जैसे आप टाइटल पर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको लिंक देखने को मिल जाएगी, उस लिंक के थ्रू आप मंगा सकते हैं। यहाँ पर इस तरह से आपको जो है पेपर देखने को मिलेगा, इसकी आंसर की मिलेगी और पूरा डिटेल सॉल्यूशन भी आपको हर एक प्रश्न का देखने को यहाँ पर मिलने वाला है। सभी प्रीवियस पेपर और जो लेटेस्ट टॉपिक है उन सबको कवर किया गया है। ठीक है, तो आप इसे मंगा लीजिएगा और अपनी तैयारी जोरों शोरों से शुरू कर दीजिए वर्ग तीन के लिए। चलिए देख लेते हैं, ये नया आदेश लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा 30 सितंबर 2024 को जारी किया गया है। बिल्कुल आखिरी महीने, मतलब महीने के आखिरी दिन में इसको जारी किया गया है। आदेश क्या है ये पढ़ लेते हैं पूरा, फिर आपको बताते हैं इस आदेश का आपकी ज्वाइनिंग पर, आपकी मेरिट लिस्ट पर क्या असर पड़ने वाला है। देखिए, एतद द्वारा निम्नांकित लोक सेवकों को उनके नाम के समक्ष तालिका कॉलम क्रम सात आठ में अंकित संस्था में समान सामर्थ्य एवं वेतनमान में स्थानांतरित कर पदस्थ किया जाता है।
अब कौन-कौन से विद्यालय के हैं ये देख लीजिए। तो जैसे कि यहाँ पर उच्च माध्यमिक शिक्षक हैं, जो नाम और नाम तो अभी दिखाई नहीं दे रहा है, पद का नाम यहाँ पर है उच्च माध्यमिक शिक्षक है, जो अभी तक कार्यरत थे गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी बड़ो भदौरा कोई स्कूल है उसमें कार्यरत थे। अब इनको जो है government higher secondary excellence Guna में इनको पदोन्नत किया गया है। यानी कि जो भी सीएम राइज के सीएम राइज विद्यालय के शिक्षक हैं या फिर जो भी एक्सीलेंस के शिक्षक हैं, इन सब का स्थानांतरण अब शुरू हो गया है, ठीक है। तो इस वजह से आपकी जो प्रक्रिया है, जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया है, वो अभी लेट हो रही थी, क्योंकि अब जो है लास्ट में यहाँ पर एक्सीलेंस और सीएम राइज वाले सभी का पद जो है ट्रांसफ़र यहाँ पर कराया जा रहा है। अब ये ट्रांसफ़र होने से कहीं-कहीं पर जो है स्कूलों में शिक्षकों के पद खाली होंगे, जहाँ से ये ट्रांसफ़र होकर दूसरी जगह जाएंगे तो यहाँ का पद खाली हो जाएगा और यहाँ पर ये पद भर जाएगा। तो ऐसे में जो भी अतिथि शिक्षक यहाँ पर ज्वाइनिंग लिए होंगे उनको बाहर निकलना पड़ेगा, ठीक है ना। इस वजह से ये सारी प्रक्रिया एक साथ में कर दे रहे हैं, जिससे कि बार-बार की प्रक्रिया ना रहे। बार-बार अगर अतिथि शिक्षकों को यहाँ पर ज्वाइनिंग मिल जाए तो बार-बार उनको बाहर ना निकलना पड़े। इसलिए ये इस बार जो है सीएम राज और एक्सीलेंस स्कूलों के भी जितने भी शिक्षक हैं उनका भी यहाँ पर ट्रांसफ़र प्रक्रिया चालू हो गई है। ये कल जो है लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा आदेश निकाला गया है। अब इसमें क्या-क्या नियम और शर्तें हैं और क्या असर इसका पड़ने वाला है अपनी भर्ती पर, ये भी देख लेते हैं। देखिए देखिए उक्त स्थानांतरण निम्न शर्तों के अधीन होगा। कौन कौन सी शर्तें देखिए, संबंधित लोक सेवक का स्थानांतरण आदेश जारी होने पर उसकी ई सेवा पुस्तिका सेवा पुस्तिका में स्थानांतरण आदेश उल्लेखनीय जानकारी का मिलान करने के उपरांत सही पाए जाने पर ही कार्यमुक्त किया जाए। इसका संपूर्ण उत्तरदायित्व संकुल प्राचार्य का होगा। यही गलती कर देते हैं संकुल प्राचार्य लोग, क्या करते हैं, यहाँ से इनका स्थानांतरण हो गया, ठीक है, इनको दूसरा स्कूल मिल गया, लेकिन यहाँ से रिलीविंग ऑर्डर नहीं दिया गया इस स्कूल से। अब ऐसे में क्या होता है कि इस स्कूल में इनका पद भरा हुआ दिखाई देता है, ठीक है, जबकि ये दूसरे स्कूल में पहुंच चुके हैं। तो इस बार कड़ाई से बोल दिया कि जो भी संकुल प्राचार्य हैं ये उनकी जिम्मेदारी होगी, अगर ये यहाँ से स्थानांतरण इनका होता है, इनका प्रमोशन होता है, ट्रांसफ़र होता है, तो यहाँ से आपको तुरंत रिलीव करना होगा। रिलीव करते ही वो पद जो है वो आपके दिखाई देने लगेंगे GFMS portal पर, तो उसको भी आप जो है चयन कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, नंबर दो देखिए, संबंधित लोक सेवक पूर्व में पदस्थ संस्था और बगैर सूचना के लंबी अवधि से अनुपस्थित है तो प्रकरण जिला शिक्षा अधिकारी के द्वारा तीन दिवस में संचालनालय को विशेष वाहक से भेजे। मान लीजिए वो लगातार बाहर है, ठीक है, तो ये आपको लोक जो भी वहाँ का लोक शिक्षा अधिकारी होगा उसके द्वारा है जो है ये खबर जो है भेजनी होगी डीपीआई के पास में कि ये इतने दिनों से गायब चल रहा है, ठीक है। स्थानांतरित लोक सेवक संकुल केंद्र में उपस्थिति देने के उपरांत स्थानांतरित संस्था में कार्यभार ग्रहण करेगा। इसकी लिखित सूचना संकुल केंद्र के माध्यम से विकासखंड शिक्षा अधिकारी एवं जिला परिवर्तन की स्थिति में जिला शिक्षा अधिकारी को देना सुनिश्चित करेगा। इसके बाद में यदि संबंधित लोक सेवक अध्यापक संवर्ग का है तथा स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत नवीन संवर्ग में नियुक्ति नहीं हुई अथवा संबंधित लोक सेवक जनजाति कार्य विभाग के द्वारा संचालित शाला में कार्यरत है तो ऐसी स्थिति में संबंधित संकुल प्राचार्य पोर्टल पर संबंधित के आदेश को निरस्त करने हेतु सूचित करेंगे। तो ये सारी नियमित शर्तें जो है वो संकुल प्राचार्य के लिए महत्वपूर्ण है, उनको ध्यान से देख लेना है कि ये सारे काम उनको करने पड़ेंगे। इस बार इस बार टाल मटोल कुछ नहीं चलेगा, ठीक है। इसी के चलते देख रहे हैं आप अभी जो प्रोग्रामर थे, प्रोग्रामर को हटा दिया गया है, क्योंकि प्रोग्रामर लगातार यहाँ पर एक तरह से कह सकते हैं आलसी जैसा काम कर रहे थे। मतलब अगर ऑर्डर पहुँच रहा है तो उसको टांगे रहना, उसको लेट लतीफ़ करना, जिसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतों का सामना मध्य प्रदेश के अतिथि शिक्षकों को करना पड़ा। साथ ही साथ में जो वर्ग दो की रूल बुक अभी तक नहीं पहुँची है, वर्ग तीन की रूल बुक बड़ी मुश्किल से पहुँच पाई है, ये सारी चीज़ें टाइम टू टाइम हो जाती है अगर प्रोग्रामर महोदय सही से काम कर रहे होते। इसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा है और शिक्षा मंत्री जी के द्वारा उनको हटा दिया गया है प्रोग्रामर को। अब वहाँ पर नए प्रोग्रामर आ गए हैं, ठीक है। देखिए, स्थानांतरित लोक सेवक को अपना कार्यभार तत्काल सौंपना अनिवार्य होगा तथा लोक सेवक को सात दिवस में अनिवार्यतः कार्यमुक्त किया जाए। यही कह रहे हैं कि जैसे ही वो वहाँ से रिलीविंग ऑर्डर लेकर के दूसरी जगह जाएँ तो सात दिन के अंदर अंदर उनको वहाँ से रिलीव कर दिया जाए, तुरंत उनको कार्यमुक्त कर दिया जाए। समय अवधि उपरांत एक तरफा कार्यमुक्त कर दिया जाएगा। नंबर छः है, इस अवधि में कोई अवकाश स्वीकृत नहीं किया जाएगा, जिसकी समस्त जिम्मेदारी संकुल प्राचार्य आहरण संवितरण अधिकारी डीडीओ की होगी। और ये आदेश जो है शिल्पा गुप्ता जो आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश है, उनके द्वारा यह जो है आदेश जारी किया गया है। स्वयं जो मध्य प्रदेश लोक शिक्षण संचालनालय की आयुक्त शिल्पा गुप्ता हैं, उनके द्वारा यह आदेश जारी करवाया गया। तो महत्वपूर्ण आदेश है और उम्मीद करते हैं कि आपकी जो है पाँच तारीख तक ज्वाइनिंग लेटर जहाँ पर है मेरिट लिस्ट आपकी आ जाएगी अतिथि शिक्षकों की। और पहले भी बोला गया था कि अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में जो है आपकी ज्वाइनिंग लेटर और मेरिट लिस्ट आपको मिलना शुरू हो जाएगी और जो है जहाँ पर भी आपकी ज्वाइनिंग होगी वो अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में ज्वाइनिंग मिलना शुरू हो जाएगी सभी अतिथि शिक्षकों को, ठीक है। तो ये तो अतिथि शिक्षक की बात होगी, लेकिन हम आपसे वही कहना चाहेंगे भाई वर्ग तीन की वैकेंसी है, वर्ग तीन पात्रता परीक्षा आ गई, इसको भरिए और इसमें अपनी जी जान लगा करके तैयारी कीजिए। एक बार क्वालिफाई कर लेंगे तो ज़िंदगी भर के लिए ये एलिजिबल हो जाएंगे आप वर्ग तीन का एग्जाम देने के लिए। वर्ग तीन की एग्जाम की हम तैयारी भी करवाएंगे और अभी हम पात्रता परीक्षा की भी तैयारी करवा रहे हैं। कल से क्लासेज शुरू हो गई, ठीक है। अभी सेकंड क्लास आज अभी आने वाली, थोड़ी देर में आ जाएगी, ठीक है। तो बढ़िया पात्रता परीक्षा क्वालिफाई कीजिए और वर्ग तीन में अपनी नियुक्ति लीजिए एक नियमित शिक्षक के रूप में, जिससे कि आगे के लिए परेशान ना होना पड़े, बार बार आपको हर साल अतिथि शिक्षक के लिए आवेदन न करना पड़े, बार बार परेशान नहीं होना पड़े, ठीक है ना। तो ये काम आप कर लीजिए, वर्ग तीन की तैयारी अपनी शुरू कर दीजिए जोरों शोरों से। आज से फॉर्म भरना शुरू हो गए हैं, आज ही आप लोग जाकर के अपना फॉर्म भर दीजिए वर्ग तीन का, जो भी एलिजिबल है, ठीक है। चलिए फिर कोई नई जानकारी मिलती है हम तुरंत आपको सूचित करेंगे। नीचे Telegram चैनल की लिंक दी गई, Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स कैसे खुलेगा बहुत लोग पूछते हैं, तो जो हमारा टाइटल है उस टाइटल पर जब आप क्लिक करेंगे नीचे मोर लिखा रहता है, उस मोर पर क्लिक कर देंगे तो पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको देख-, देखने के लिए मिल जाएगा, वहाँ पर आपको सारी लिंक अवेलेबल है, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। क्लास जरूर देखना भाई और शेयर सबको जरूर कर देना।